Good morning class eight. SST में हम हिस्ट्री का चैप्टर नंबर सेवन कर रहे हैं, जो है Crafts and Industries. इससे पहले हमारा इस चैप्टर के बारे में हमारा एक लेसन हो चुका है, पार्ट वन हो चुका है। आज हम इस चैप्टर का पार्ट टू करेंगे, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको ये बताया कि इस चैप्टर में हम इंडिया के Crafts and Industries के बारे में पढ़ेंगे। इंडस्ट्रीज़ यानी कि उद्योग कहते हैं जिसको हिंदी में, ठीक है। इंडिया के Crafts and Industries के बारे में पढ़ेंगे कब? ब्रिटिश रूल के टाइम पे। जब इंडिया में अंग्रेज़ों का रूल था तब इंडिया के क्राफ्ट एंड इंडस्ट्रीज़ का कंडीशन कैसा था, ठीक है, वो हम पढ़ेंगे। और स्पेशली फोकस करेंगे दो इंडस्ट्रीज़ पे, जो है टेक्सटाइल और आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज़ के बारे में, ठीक है। इस चैप्टर में दो इंडस्ट्रीज़ के, इंडिया के दो इंडस्ट्रीज़ के बारे में हम पढ़ने वाले हैं, जो है टेक्सटाइल और आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज़ के बारे में, ठीक है। तो हम टेक्सटाइल के बारे में करेंगे, इससे पहले भी हमने किया हुआ था थोड़ा बहुत, ठीक है। हम आज हम उसको आगे करेंगे, ठीक है। इससे पहले हमने पढ़ा था कि Indian textiles and world market. Textiles यानी कि कपड़ा होता है, क्लोथ होता है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि टेक्सटाइल मीन्स क्लोथ होता है, कि किस तरह से जो इंडिया का जो टेक्सटाइल होता था, स्पेशली कॉटन, जो कॉटन टेक्सटाइल होता था, वो किस तरह से पूरे वर्ल्ड में कि, किस तरह से मशहूर था, ठीक है। इंडिया का टेक्सटाइल जो है वो बहुत ही मशहूर थे, फेमस थे। क्यों? क्योंकि उसका क्वालिटी जो है बहुत ही अच्छा होता था और डिज़ाइन जो है वो बहुत ही सुंदर होता था। इसलिए इंडिया का टेक्सटाइल यानी कि कॉटन जो है उसका बहुत ही ज़्यादा डिमांड रहता था, ठीक है। तो हमने ये भी पढ़ा कि वर्ल्ड टेल अस हिस्ट्रीज, कि किस तरह से जो इंडिया के जो कॉटन के जो कपड़े जो है उसका नाम पड़ा और किस तरह से वो सारे नाम जो है वो मशहूर हुए। और ये देख पढ़ा हमने कि किस तरह से पूरे <laughs> बंडल्स में इंडिया के कॉटन का जो है डिमांड होता था। जैसे कि अलग-अलग कपड़े का डिमांड होता था, जैसे कि चिंट्स ले लो, बांधना ले लो, है ना। <clears throat> और कुछ ऐसे कपड़े होते थे जो जहाँ पे बनता था उसी जगह के नाम से मशहूर होते थे, जैसे कि कसीम बाज़ार, पटना, कलकत्ता, उड़ीसा, चरपोरी करके ऐसे नाम जो है तो जगह का नाम है, मगर वहाँ पे बनने वाले कपड़े भी उसी जगह के नाम से मशहूर होते थे, ठीक है। तो उसके बाद हमने पढ़ा Indian textile in European markets. जब इंडिया के जो टेक्सटाइल के पॉपुलैरिटी जो है वो बढ़ रहे थे, तब किस तरह से इंग्लैंड के प्रोड्यूसर्स ने, टेक्सटाइल जो प्रोड्यूसर्स ने किस तरह से अपने गवर्नमेंट के अगेंस्ट उन्होंने प्रोटेस्ट किया और किस तरह से गवर्नमेंट से जो इंडिया से जो आने वाले जो कपड़े पे जो है उस पर रोक लगवाया, है ना। तो ये हमने किया, मगर स्टिल फिर भी जो इंडिया का जो टेक्सटाइल जो है वो डोमिनेट करता था पूरे वर्ल्ड में। जो इंडिया के जो टेक्सटाइल का जो ट्रेड होता था, बिजनेस होता था, जो यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज होते थे और वो लोग बहुत सारे प्रॉफिट, पैसा जो है मुनाफा कमाते थे इसी टेक्सटाइल के ट्रे, ट्रेड से, ठीक है। जब पहले स्टार्टिंग स्टार्टिंग में क्या होता था, जब वो लोग कपड़े ख़रीदते थे, यहाँ से चीज़ें ख़रीदते थे, तो उसके बदले में सिल्वर आता था, वहाँ से इंडिया में सिल्वर आता था, बदले में सिल्वर आता था। मगर जैसे जैसे जब इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने पॉलिटिकल पावर गेन किया, पहले उन्होंने बंगाल में गेन किया था, है ना, तब उसके बाद जो है ये सिल्वर जो है वो आना बंद हो गया, कम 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 होता गया। और किस तरह से जब उन, उन्होंने कि बंगाल का पे से जो है उन्होंने रेवेन्यू कलेक्ट किया, टैक्स कलेक्ट किया, और वही टैक्स जो है वो लोग चीज़ें ख़रीदने के लिए यूज़ करते थे, वही पैसे, पैसा भी इंडिया का होता था और चीज़ें जो सामान जो है जो जो वो लोग ख़रीदते थे यहाँ से बेचने के लिए वो भी इंडिया का होता था। इस तरह से इंडियंस को वो लोग बेवकूफ़ बनाते थे, है ना। तो आज हम करेंगे who were the weavers. Weavers कौन थे? वीवर्स यानी कि कपड़े बनाने वाले को हम कहेंगे वीवर्स। वीवर्स कौन थे? हम कॉटन के बारे में कर रहे हैं, कपड़ा इतना मशहूर होता है, कपड़ा इतना पॉपुलर होते थे, वो हम पढ़ रहे हैं। मगर वीवर्स कौन थे, ये कपड़े बनाने बन, बनाते कौन थे, वो हम करेंगे, ठीक है। Weavers belong to the communities that specialized in weaving. Weavers वो कम्युनिटीज़ होते थे, वो ग्रुप ऑफ पीपल होते थे जो वीविंग में, कपड़े बनाने में स्पेशलाइज्ड होते थे, यानी कि माहिर होते थे, ठीक है। उनका जो स्किल्स जो होता था, जो उनका नॉलेज होता था कपड़े बनाने का, वो एक जनरेशन से नेक्स्ट जनरेशन पास ऑन होता था वो नॉलेज, ठीक है। जैसे कि किसी के दादाजी को आता है तो वो अपने बेटे को सिखाएंगे, तो वो अपने बेटे को सिखाएंगे, इस तरह से, ठीक है। अब वो कम्युनिटीज़ का जो है अलग-अलग नाम होता था, जैसे कि टांटी होते थे, बंगाल में जो वीवर्स होते थे ना, जो कपड़े बनाने वाले होते थे ना, उनको टांटी बोलते थे।
जुलाहास और या मोमीन बोलते थे जो नॉर्थ इंडिया का वीवर्स होते थे, ठीक है। कैकोलर और या और दिवांगास होता था जो साउथ इंडिया का वीवर्स होते थे, ठीक है। इन कम्युनिटीज़ का अलग अलग डिफरेंट नाम होता था, नाम से वो लोग मशहूर होते थे। अब एक कपड़ा बनाने के लिए कॉटन से, यानी कि कपास से एक कपड़ा, जैसे कि फर्स्ट ले लो कॉटन, ये हो गया कपास, उसके क्या बनेगा, क्लोथ बनेगा, कपड़ा बनेगा। जैसे कि आप एक अब शर्ट ले सकते हो एग्जाम्पल, ठीक है। तो इस कॉटन से कपड़े बनाने तक क्या-क्या उसमें काम लगता है, क्या-क्या करना पड़ता है, वो हम देखते हैं। सबसे पहले होता है स्पिनिंग, ठीक है। सबसे पहले कॉटन को, कॉटन का क्या निकाला जाता है, क्या बनाया जाता है, थ्रेड बनाया जाता है, यानी कि धागा, ठीक है, उसको कहेंगे स्पिनिंग। और ये धागा बनाने का काम जो है ज़्यादातर कौन करते थे, वुमेन करते थे, औरतें करते थे, ठीक है। उसके बाद उस धागे के बनेंगे, क्या बनेगा, क्लोथ बनेगा, कपड़ा बनेगा। और ये कपड़ा बनाने का काम जो है ज़्यादातर मेन करते थे, घर में जो मर्द होता है ना वो लोग करते थे, ठीक है। अब अगर कपड़ा जो है कलर चाहिए, कलरफुल अगर चाहिए, कपड़ा अगर कलरफुल चाहिए तो उस थ्रेड को क्या करना पड़ेगा, डाई करना पड़ेगा, उस पर कलर लगाना पड़ेगा। और वो एक ग्रुप ऑफ पीपल करते थे और जिनको वो लोग रंगरेज बोलते थे, ठीक है। आप अगर किसी को प्रिंटेड कपड़ा चाहिए, डिज़ाइन वाला कपड़ा चाहिए, तो वो डिज़ाइन लगाने के लिए, डिज़ाइन बनाने के लिए अलग से लोग होते थे, ग्रुप ऑफ पीपल होते थे, प्रिंटर्स होता है जो, जिनको वो लोग बोलते थे चिप्पीगर्स, ठीक है। तो अब इस तरह से थ्रेड से लेकर कॉटन कपास से लेकर कपड़े बनाने तक अलग-अलग काम जो है उसमें अलग-अलग स्टेप होता है, ठीक है। और इस तरह से बहुत सारे लोगों को जॉब मिलता था, रोज़ी रोटी मिलता था, पैसा मिलता था। घर में चाहे औरत हो, मर्द हो, जो भी हो, कुछ ना कुछ उनको पैसा वो लोग कमाते थे, ठीक है। तो सबसे पहले होगा स्पिनिंग, धागा बनेगा जो वुमेन करते थे ज़्यादातर, ठीक है। उसके बाद होगा विविंग, कपड़े बनाने का जो ज़्यादातर मेन करते थे। फिर अगर कपड़ा कलरफुल चाहिए तो फिर कौन करेगा, डाई करेंगे, डाई करने वाले को वो लोग रंगरेज बोलते थे, रंगरेज करेंगे, ठीक है। अगर कपड़ा डिज़ाइन वाला चाहिए, प्रिंटेड चाहिए, तो फिर वो प्रिंटिंग प्रिंटेड करने के लिए दूसरे लोग होगा जिसको वो लोग चिपकारीज चिप्पीगर्स बोलते थे, ठीक है। अब इन सारे लोगों को इस कॉटन के ट्रेड से यानी कि बिजनेस से जॉब मिलता था, उनका रोज़ी रोटी चलता था, ठीक है। अब फिर क्या हुआ, फिर हम करेंगे the decline of Indian textiles. किस तरह से इंडिया का टेक्सटाइल जो है वो डिक्लाइन होता गया। पहले इतना वो एडवांस हो रहा था, डेवलप हो रहा था, फिर अचानक से जो है ये डिक्लाइन हो गया, ठीक है। अब कैसे, due to the cotton industries develop in Britain, Britain में क्या हुआ, कॉटन किया, कॉटन के कपड़े बनाने का इंडस्ट्रीज एस्टेब्लिश हुआ, यानी कि फैक्ट्री बन गया, ठीक है। अब उस फैक्ट्री के वजह से जो इंडिया का जो कॉटन होता था, इंडिया का जो क्लॉथ होता था, उसको अफेक्ट करने लगे। समझ में आया? तो जब आ, फिर क्या हुआ, अगर ये पहले ऐसे इंडस्ट्रीज़ नहीं होते थे तो फिर ज़्यादातर क्या होता था, कॉटन का जो कपड़ा जो है वो इंडिया से जाता था। अब वो कपड़ा बनाने के लिए वो लोग वहाँ पे इंडस्ट्रीज सेटअप करेंगे, इंडस्ट्रीज़ बनेंगे, तो वो कपड़ा जो है वह इंडस्ट्रीज़ में बनेगा। तो ऑब्वियसली जो इंडिया का जो कॉटन, जो क्लॉथ का जो डिमांड होता था वो रिड्यूस होगा, है ना, वो कम होगा। अब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आने लगे। अब इसको इंडिया के जो टेक्सटाइल्स को सबसे पहले कम्पीट करना था किससे, ब्रिटिश, ब्रिटेन में बनने वाले जो उसमें जो कपड़ा जो होता था, फैक्ट्री में बनने वाले जो कपड़े से कम्पीट करना था, उससे मुकाबला करना था, ठीक है। अब दूसरा ये प्रॉब्लम था कि जो इंडिया से जो कपड़ा जाता था उस पर बहुत ज़्यादा टैक्स जैसे लगता था, हाई ड्यूटीज़ लगता था, ये प्रॉब्लम हो गया, ठीक है। तो क्या हुआ, जो English made cotton textile successfully ousted या remove Indian goods from their markets in Africa, America and Europe in the beginning of nineteen century. Nineteen century के बिगिनिंग तक जो है स्टार्टिंग में क्या हुआ कि जो इन जो इंग्लिश में जहाँ पे जो फैक्ट्री से बने हुए जो क्लोथ जो है कपड़े ने क्या किया, पूरे इंडिया के जो कपड़ा था जो कौन कौन से मार्केट में था, अफ्रीका में था, अमेरिका में था, यूरोप में था, उसको पूरा हटाया, रिमूव कर दिया, ठीक है। Thousands of weavers in India became unemployed. तो मैंने अभी पहले आपको बताया बहुत सारे लोगों को इस काम से, इस बिजनेस से जॉब मिलता था, अब उनके जॉब जो है वो चले गए, है ना। अगर कॉटन के कपड़े का डिमांड नहीं रहेगा तो फिर बनेगा नहीं, अगर नहीं बनेंगे तो फिर जॉब नहीं रहेगा, है ना। तो बनेंगे किस लिए बनेंगे जब उसका डिमांड ही नहीं रहेंगे तो, ठीक है। अब उससे भी ख़राब कंडीशन तब हुआ, wars was happen when British cotton cloth flooded the Indian market by 1830। और उससे भी बुरा तब हुआ जब ब्रिटिश में बना हुआ कॉटन के कपड़े जो है वो इंडिया में आने लगे। By 1850, two-thirds of all the Indian clothes worn by Indians were made of cloth produced in Britain. पहले यहाँ से जाता था, कॉटन के कपड़े जो है यहाँ से जाता था, अब यहाँ से जाना भी बंद हुआ। अब जाना बंद होना ये तो अलग सी बात है, म-, बुरी हालत तब हुई जब वहाँ से कपड़ा जो है बन के इंडिया में आने लगे बेचने के लिए। ज़्यादातर जो है 1850 तक जो है ज़्यादातर जो कपड़ा जो है जो इंडियन पहनते थे वो ज़्यादातर जो है वो ब्रिटेन के मशीन्स में बना हुआ, ब्रिटेन के फैक्ट्रीज में बना हुआ होता था। और जिसके वजह से वीवर्स को, स्पिनर्स हो या डायर्स हो या प्रिंटर्स हो, बहुत सारे लोग जो है उसकी वजह से जॉबलेस हो गए, उनकी जॉब चले गई। ठीक है, मगर स्टिल हैंडलूम वीविंग जो है वो अभी भी कम्प्लीटली ख़त्म नहीं हुआ इंडिया में। क्यों क्यों नहीं ख़त्म हुआ? क्योंकि फैक्ट्री में मशीन्स में कुछ कपड़े जो है वो नहीं बना सकते थे। जैसे कि कौन-कौन से कपड़े नहीं बना सकते थे? जो साड़ी में, जो साड़ी होता है ना, जो साड़ी पहनते हैं ना, जो उसका जो बॉर्डर होता है ना, किनारा, उस पे जो डिज़ाइन लगता है ना, जो बहुत ही डेलिकेट होता है, नाजुक होता है, है ना, वो जो है वो फैक्ट्री में नहीं बन सकते थे। और जो है कुछ ऐसे पैटर्न, कुछ ऐसे डिज़ाइन <clears throat> जो है वो नहीं बना सकते थे। ठीक है, और नेक्स्ट जो है जो कोर्स क्लोथ होता है, कोर्स यानी कि ख़राब, बहुत ही ज़्यादा ख़राब, सबसे कच्चा जो है वो होता है, वो जो है वो भी नहीं बना सकते थे फैक्ट्री में। और इस कोर्स क्लोथ्स को कौन पहनते थे? ज़्यादातर इंडिया के जो पुअर जो लोग होते थे वो उसको यूज़ करते थे, उसको पहनते थे। इस तरह के कुछ कपड़े जो है फैक्ट्री में यानी कि मशीन्स में नहीं बन सकते थे। इस वजह से हैंडलूम वीविंग जो है वो पूरी तरह से ख़त्म नहीं हुआ इंडिया में, वो बनने लगे। ठीक है, और इस तरह से, इस तरह से जो है कुछ सेंटर्स जो है, वीविंग सेंटर जो है वो इमर्ज हुए, जैसे कि शोलापुर में, ठीक है, और मधु, मदुरा में। समझ में आया?
फिर जब नेशनल मूवमेंट स्टार्ट हुआ, आज़ादी के लिए लड़ाई स्टार्ट हुआ और महात्मा गांधी ने लोगों को ये अर्ज किया, ये उनको ये रिक्वेस्ट की कि जो बाहर से जो कपड़ा आता है, जो <clears throat> कपड़े आते हैं, जो हम यूज़ करते हैं, उसको यूज़ करना बंद कर लो, उसको पहनना बंद कर लो, वो कपड़े यूज़ करो जो हम, जो हमारे इंडिया में ही बनते हैं। ठीक है? जैसे कि खादी कपड़ा जो है वो बहुत ही मशहूर हुआ, वो निशान बन गया नेशनलिज्म का। चरखा चरखा वो होता है जहाँ पे धागा बनता है है ना? और वो जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस के झंडे के वो सेंटर में वो डिज़ाइन जो है वो लगाया, है ना, इस तरह से। फिर उसके बाद हमारा आता है topic cotton mills come up. अब जो है इंडिया में भी फैक्ट्री बनना शुरू हुआ, जिसको मिल्स कहते हैं ना, फैक्ट्री, ठीक है। सबसे पहले 1854 में सबसे पहला मिल बना, यानी कि फैक्ट्री बना कब? इंडिया में, बॉम्बे में, जो अभी मुंबई कहते हैं, ठीक है। वो बना मुंबई में एक फैक्ट्री बना जो आ, कब बना? 1854 में। और उस फैक्ट्री में क्या होता है? स्पिनिंग का काम होता है, धागा बनाने का काम होता है। बॉम्बे जो है नज़दीक है वेस्टर्न इंडिया से। वेस्टर्न इंडिया में कौन सा सॉइल होता है? ब्लैक सॉइल होता है, ठीक है। और ब्लैक सॉइल में कॉटन जो है वो अच्छा कल्टीवेट होता है, ठीक है। तो इसलिए बॉम्बे जो है वहाँ के फैक्ट्री को, मिल को रॉ मटेरियल जो है वो आसानी से मिल जाता है था, ठीक है। बाय 1900 ओवर 84 मिल्स जो है 1900 तक 84 मिल्स जो है फैक्ट्री जो है वो इंडिया में ऑपरेट करना, काम करना शुरू हो गया, ठीक है। Many of these were established by Parsi and Gujarati businessman. ऐसे ये सारे मिल्स जो है ज़्यादातर किसने स्टार्ट किए, किसने बनाए? पारसी और गुजराती बिजनेसमैन ने बनाए, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ? The first mill in Ahmedabad में भी पहला मिल बना, फैक्ट्री बना कब? 1861 में। फिर उसके एक साल बाद कानपुर में बना, ठीक है। और उस जब ऐसे मिल्स बने, जब फैक्ट्री बने, तो बहुत सारे लोगों को, पुअर लोगों को वहाँ पे जॉब मिले मिल्स में, ठीक है। वो लोग शहर की तरफ जाने लगे काम की तलाश में, और वो काम उनको मिला इस तरह के मिल्स में, बॉम्बे में, अहमदाबाद में, कानपुर में उनको जॉब मिलने लगे।
अब मिल्स तो बना, फैक्ट्री तो बना, मगर इनिशियल टाइम में यानी कि स्टार्टिंग में उनको कुछ प्रॉब्लम्स का जो है उनको सामना करना पड़ा। जैसे कि कौन कौन से थे? एक प्रॉब्लम था कि ब्रिटेन के कपड़े से उनको कम्पीट करना था, उससे के साथ मुकाबला करना था, ये एक उनका प्रॉब्लम था। दूसरा एक प्रॉब्लम ये था कि ज़्यादातर कंट्रीज़ में क्या होता है, दूसरे देशों में क्या होता है, गवर्नमेंट फैक्ट्रीज़ को सपोर्ट करते हैं, इंडस्ट्रीज़ को सपोर्ट करते थे। मगर क्या होता है, जब उस टाइम इंडिया में कॉलोनियल रूल था, अंग्रेज़ों का रूल था, तो वो लोग इंडिया के इंडिया के जो इंडस्ट्रीज़ को जो है सपोर्ट करने से उन्होंने इनकार कर दिया, रिफ्यूज़ कर दिया, यानी कि ठीक है, उनको गवर्नमेंट से कोई सपोर्ट नहीं मिलता था। दूसरा प्रॉब्लम ये था। समझ में आया? जो जो मिल्स बना, जब मिल्स बना इंडिया में, जब फैक्ट्रीज बना टेक्सटाइल का, तो फैक्ट्रीज तो बहुत सारे बन गए, मगर स्टार्टिंग में कुछ प्रॉब्लम्स का उनको सामना करना पड़ा। उसमें से कौन कौन सा प्रॉब्लम था? एक प्रॉब्लम था उनको ब्रिटेन के कपड़े से, टेक्सटाइल से उनको कम्पीट करना था, है ना। उससे अच्छा नहीं सही तो उसके बराबर तो उनको बनाना है, है ना। तो दूसरा प्रॉब्लम ये था कि उनको गवर्नमेंट का कोई सपोर्ट नहीं था, क्योंकि उस टाइम गवर्नमेंट किसका था? ब्रिटिश का गवर्नमेंट था इंडिया में। तो उस गवर्नमेंट ने जो है इंडियन के जो है मिल ऑनर्स को क्या किया, सपोर्ट करने से उन्होंने मना कर दिया, है ना। तो इस तरह से कुछ प्रॉब्लम्स जो है उनका सामना करना पड़ा मिल्स को, ठीक है। मगर क्या हुआ, जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ तब टेक्सटाइल जो है ब्रिटेन से टेक्सटाइल की सप्लाई जो है वो बंद हो गया, रिड्यूस हो गया, कम हो गया, क्योंकि वो लोग बिजी थे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में। तो उस टाइम जो है इंडिया के मिल्स को उन्होंने बुलाया और उनसे उन्होंने डिमांड की बहुत सारे कॉटन के कपड़े जो है जो मिलिट्री सप्लाई के लिए बहुत ज़्यादा चाहिए था, और वो सारा डिमांड जो है उन्होंने पूरा किया कहाँ से? इंडिया के मिल से, ठीक है। तो फिर धीरे धीरे करके जो है कुछ डेवलपमेंट जो है वो आए, इंडियन मिल्स को, मिल्स जो है ये डेवलप हुए, यानी कि ये एडवांस हुए। वो कब हुआ? जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ तब, ठीक है। तो ये हमारा है टेक्सटाइल्स के बारे में। अब नेक्स्ट क्लास में हम आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री के बारे में हम करेंगे, ठीक है। Thank you.